Hello everyone, welcome back to Shah Knowledge Bank's YouTube channel. स्वागत है आपका एक बार फिर से Shah Knowledge Bank के यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग इस वीडियो सेशन में देखने वाले हैं GI tags of Jammu and Kashmir. ठीक है, जे एंड के के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं इंपॉर्टेंट, उनको जीआई टैग्स मिल रखा है जिन जिनको। स्पेसिफिकली आज हम इस वीडियो में फोकस करेंगे बसोली पेंटिंग्स पे। ठीक है, जिसको हाल ही में अभी लद्दाख के एक प्रोडक्ट के साथ साथ इसको बसोली पेंटिंग को जीआई टैग मिला है। बसोली पेंटिंग है क्या चीज़ सर? ये एक मिनिएचर पेंटिंग है। क्या है sir? Miniature. Okay, miniature painting है ये, क्लियर। और इसका ओरिजिन कहाँ हुआ था याद रखिएगा, जम्मू एंड कश्मीर के कठुआ डिस्ट्रिक्ट की बसोली एरिया में। ठीक है, डिस्ट्रिक्ट कौन सी है? कठुआ, याद रखना है, कठु कठुआ। ठीक है, फाउंड किसने करा था इसको? राजा भूपत पाल। ठीक है, राजा भूपत पाल। ठीक है, ऐसा फर्स्ट पहाड़ी पेंटिंग स्कूल किसको माना जाता है? That is Basohli को। क्लियर, बसोली पेंटिंग। क्लियर। चलिए one by one Basohli painting के बारे में देखते हैं, इसकी थीम्स क्या होती हैं। ठीक है, और बसोली पेंटिंग का ओरिजिन कहाँ से हुआ है। क्लियर, बसोली पेंटिंग्स आपको बैकग्राउंड में दिख रही होगी बसोली पेंटिंग। ठीक है, ये वर्ल्ड Famous Basohli Painting है जो मिनिएचर आर्ट स्टाइल के थ्रू बनाई जाती है। ये कठुआ डिस्ट्रिक्ट में जम्मू रीजन में पाई जाती है, जिसको अभी जीआई टैग मिला है। जीआई टैग क्या होता है वीडियो के लास्ट में मैं आपको सब बताने वाला हूँ, उसकी हिस्ट्री भी। बी, जी बसोली पेंटिंग है, ये ओरिजिन हुई थी कठुआ डिस्ट्रिक्ट के बसोली रीजन में, जो जम्मू एंड कश्मीर में पड़ता है। क्लियर। और ये एक रेप्यूटेड स्कूल है जहां पे मिनिएचर पेंटिंग्स बनाई जाती हैं through bold lines and deep set facial patterns के थ्रू। ठीक है, इसके फीचर्स क्या हैं? इसमें ब्राइट कलर्स यूज किए जाते हैं, ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स यूज किए जाते हैं, ग्लॉसी एनिमल्स यूज किए जाते हैं, येलो, ब्राउन, ग्रीन ऐसे प्रीडोमिनेटेड कलर्स जो हैं वो यूज किए जाते हैं बसोली पेंटिंग में। इसकी themes most important Radha Krishna, Madhav Malati, Bhagwat Purana, जो भगवत पुराण है, इन सब से इसकी थीम्स ली जाती हैं बसोली पेंटिंग की। ठीक है, अब इसमें कहाँ कहाँ पे इस पेंट को यूज किया जाता है? पेपर पे, क्लोथ पे और लकड़ी पे, वुड पे भी ये यूज किया जाता है through natural pigments and dye. चलिए आप देखते हैं होती क्या चीज़ है भाई साहब जीआई टैग और जम्मू एंड कश्मीर के किस किस प्रोडक्ट को जीआई टैग मिला हुआ टैग्स। ठीक है, जीआई टैग्स जो है ये आपकी एसएससी, ठीक है, JKSSB, ठीक है, और JKPSC, कोई भी स्टेट पीसीएस हो उनके लिए, प्लस EPFO, ठीक है, EPFO, इन सभी एग्ज़ाम के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है, लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए जीआई टैग के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। जीआई टैग है क्या चीज़? जियोग्राफिकल इंडिकेशन। ठीक है, ये एक इंडिकेशन है जो यूज़ की जाती है किसको? गुड्स को आइडेंटिफाई करने के लिए, जिस गुड्स में क्या स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स हो, वो भी किसी भी जियोग्राफिकल टेरिटरी के अंदर, मतलब किसी भी एरिया में कोई एक गुड हम लेंगे जो उसी एरिया में स्पेशलाइज्ड हो। ठीक है, जैसे कश्मीर में क्या है? केसर।
ठीक है, केसर, केसर की GI टैग कहाँ किसको मिला हुआ है? J&K को। तो मतलब कि इलीगल स्मगलिंग कोई भी नहीं कर सकता बाहर की स्टेट उगा के, क्योंकि अब इसका जो टैग है वो किसको मिला है? कश्मीर में। कश्मीर का जो टैग जीआई का मिला है वो केसर को, तो कश्मीर वाले केसर प्राउडली बेच सकते हैं या फिर उगा सकते हैं, खेती बाड़ी कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही हम जितने भी प्रोडक्ट्स हैं एक एक करके सारे आ, देखेंगे वन बाय वन, चाहे वो आ, तमिलनाडु को हो, तमिलनाडु और कर्नाटका, याद रखना ये दोनों इकलौती ऐसी स्टेट्स हैं जिनमें सबसे ज़्यादा GI टैग्स हैं, मोर देन 40 GI टैग्स हैं इन दोनों के पास, अलग अलग, ठीक है, एक एक को नहीं, अलग अलग, ठीक है। और 400 से ज़्यादा अभी तक GI टैग्स हमने इशू कर दिए हैं, ठीक है। और अब जियोग्राफिकल इंडिकेशन जो है वो कौन से एक्ट के अंदर आता है? रजिस्ट्रेशन एंड प्रोटेक्शन एक्ट 1999, ठीक है। और ये आ, कब इफेक्ट में आया था, कब से हमने शुरू किया था ये? 15 सितंबर 2003 से, ठीक है। 2003 से हमने रजिस्ट्रेशन और बेटर प्रोटेक्शन GI टैग्स की रिलेटिंग गुड्स इन इंडिया में जो है वो हमने शुरू कर दी थी, ठीक है। 2003 से हमने रजिस्ट्रेशन करना और बेटर प्रोटेक्शन करनी किसकी, स्पेशलाइज कैरेक्टर वाली गुड्स की, वो हमने शुरू कर दिया था 2003 से। पहला कौन सा प्रोडक्ट है, फर्स्ट प्रोडक्ट जिसको GI टैग मिला था सर, तो वो था दार्जिलिंग टी, ठीक है। Darjeeling tea was the first product जिसको हमने GI टैग दिया था, कब? 2004-5 में, ठीक है। ये आसाम स्टेट में आता है, क्लियर। हाँ, आसाम स्टेट में एक इंपॉर्टेंट है आज भी, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। हाँ, एक चीज़ आपको याद रखनी है, ये जो टैग है ये वैलिड रहता है सिर्फ और सिर्फ 10 सालों के लिए, उसके बाद इसको रिन्यू कराया जाता है, क्लियर। ये पॉइंट भी आपने याद रखना है। और ये रजिस्ट्री कौन सा डिपार्टमेंट करता है? तो सर ये रजिस्ट्री करता है department of industry promotion and internal trade, clear, याद रखना है आपने। और इश्यू कौन करता है टैग को? Ministry of commerce and industry, ये GI टैग को इश्यू करते हैं, ministry of commerce and industry, याद रखनी है, दोनों अलग अलग चीज़ हैं। रजिस्ट्री कौन करता है? इंडस्ट्री, ये department of industry promotion and internal trade, ठीक है। इश्यू कौन करता है? Ministry of commerce and industry, clear, याद रखना है। Top states holding maximum number of GI tags, ये मैंने बता दिया आपको, कर्नाटका एंड तमिलनाडु, ठीक है। Total number of GI tags in India कितने हैं भाई साहब? 432, क्लियर। I hope so अभी GI टैग के बारे में आपको क्लियर हो गया होगा, क्या चीज़ है, कौन इशू करता है, कितने साल तक रहता है, ठीक है। तो कश्मीर पे इंपॉर्टेंट वन आपको पता ही है, safron, ठीक है, 2022 में ही safron, that is केसर, ठीक है। केसर कौन सी ज़मीन पे उगती है, उस ज़मीन में क्या होता है? केरावॉस ऑयल, केरावॉस ऑयल, ठीक है। और उसके बाद आपके पास, हाँ, और कश्मीर में जम्मू एंड कश्मीर की किस किस प्रोडक्ट को मिल रखा है GI टैग सर, ये इंपॉर्टेंट है, अच्छे से नोट कर लेना। कानी शॉल, ओके, कश्मीर पश्मीना, ठीक है, Kashmir paper mache, Kashmir walnut carving, ठीक है। उसके बाद आपका ख़त्म बाड़ी, ख़त्म ख़त्म बंद, ख़त्म बंद है, ख़त्म बाड़ी नहीं है, ठीक है। और Kashmir hand knotted carpet, Kashmir hand knotted carpet, clear. और उसके बाद क्या है, safron, ये मैंने आपको बता दिया है। उसके बाद है मोंगरा, क्लियर, ये अभी अभी लेटेस्ट है ये, ठीक है, मोंगरा, लच्छा एंड गुच्ची, गुच्ची, ठीक है। गुच्ची का मैंने पहले भी आपको आ, समझो इन टू मिनट सीरीज़ में करवा रखा है। तो ये है इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट्स जम्मू एंड कश्मीर के जिनको क्या मिल रखा है सर, GI tag, clear.